नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और मैं आप लोगों को बता दूँ कि एक मैं क्वेश्चन पूछूँगा इस वीडियो के बीच में, जो विद्यार्थी इस क्वेश्चन का सही से जवाब दे देगा उस विद्यार्थी को मैं target with PS Parihar app का एक पासकोड दूँगा, एक एक्टिवेशन की दूँगा, जिससे उसको अनलिमिटेड निःशुल्क टेस्ट सीरीज करने का मौका मिलेगा। इसलिए आप लोग अपना आंसर बताइए और आंसर के साथ में जीमेल आईडी जरूर बताइए और साथ में ये भी बताना होगा कि आपको किस चीज़ की टेस्ट सीरीज चाहिए। बात करते हैं आज की सूचनाओं की। सबसे पहले सूचना उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। आज तीन केस की सुनवाई होनी है। एक केस तो जो नूतन ठाकुर वाला है, अजय कुमार ओझा वाला, सीबीआई जांच के लिए एक केस दाखिल किया गया है और इसकी, इसकी आज सुनवाई होनी है। और ये जो सुनवाई होगी वो राजेश चौहान जी की बेंच पर होगी, छत्तीस छिहत्तर नंबर पर सुना जाएगा। उसके बाद में एक और सुनवाई होनी है कोर्ट नंबर 22 में, जस्टिस होंगे मनीष कुमार जी, इनकी बेंच में सुनवाई होगी। एमआरसी प्रकरण को लेकर के विद्यार्थियों ने केस कर दिया है। उसके बाद में एक और महत्वपूर्ण सुनवाई होनी है पंकज जायसवाल की बेंच में। ये देखिए लिखा, उत्तर माला प्रकरण पर कोर्ट नंबर वन पर माननीय जज पंकज जायसवाल एवं करुणेश पवार जी की बेंच में अठारहवें नंबर पर यह केस सुना जाएगा। और आप लोगों को मालूम होगा कि उत्तर कुंजी वाला विवाद ही था जिसकी वजह से काउंसलिंग रोक दी गई थी। मामला सिंगल बेंच से डबल बेंच, डबल बेंच से सुप्रीम कोर्ट गया था। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि जो मामला है वो डबल बेंच से ही सुलटेगा और अब जो है वो सुप्रीम हाई कोर्ट में ये मामला आज सुना जाएगा। जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से इन तीनों केस के बारे में दे दी जाएगी। अगली सूचना है बीएड प्रवेश परीक्षा की। बीएड प्रवेश परीक्षा लगभग तय है कि ये अपने समय पर होगी। लिखा है दो पालियों में होगी बीएड प्रवेश परीक्षा। 9 अगस्त को होने वाली संयुक्त प्रवेश परीक्षा बीएड दो पालियों में होगी। पहली पाली की परीक्षा सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक और द्वितीय पाली की परीक्षा 2 बजे से शाम 5 बजे तक होगी। परीक्षा शुरू होने के एक घंटे पूर्व अभ्यर्थियों को केंद्र पर पहुंचना होगा। यह जानकारी लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रवक्ता दुर्गेश कुमार श्रीवास्तव ने दी है। उन्होंने बताया कि परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए सभी सार्वजनिक निजी यातायात, tempo, taxi, Ola, Uber, private सरकारी बसों इत्यादि को 8 से 9 अगस्त को सुचारू रूप से, से चलती रहेंगी। सभी अभ्यर्थियों को उनके प्रवेश पत्र के साथ में आवागमन की जो अनुमति है वो सरकार के द्वारा दे दी गई है। और हालाँकि इस परीक्षा का बहुत ज़्यादा विद्रोह हो रहा है, विरोध हो रहा है और अब तो जो अध्यापक हैं, अध्यापक संघ ने भी इसका विरोध किया कि जब कोरोना का संक्रमण हजारों में हो गया है उत्तर प्रदेश में और लखनऊ, प्रयागराज और जो बड़े-बड़े शहर हैं कानपुर, आगरा, नोएडा, गाजियाबाद, इन शहरों में सबसे ज़्यादा संक्रमण है और यहाँ पर परीक्षा केंद्र भी बनाए गए हैं, तो इस परीक्षा को फिलहाल स्थगित कर दिया जाना चाहिए। लेकिन शासन ने फिलहाल अभी तक कुछ भी नहीं माना है और आपकी जो ये परीक्षा है नित्य नियत 9 अगस्त को होने जा रही है। इसी तरीके से खंड शिक्षा अधिकारी बीईओ 2019 प्रारंभिक परीक्षा का जो प्रवेश पत्र है वो जारी कर दिया गया है। लिखा, लोक सेवा आयोग की खंड शिक्षा अधिकारी 2019 प्रारंभिक परीक्षा को स्थगित करने की मांग के बीच आयोग ने बुधवार को प्रारंभिक परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी कर दिया है और इससे उन अभ्यर्थियों को झटका लगा है जो कोरोना के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर परीक्षा को स्थगित करने की मांग कर रहे हैं। असल में विद्यार्थी बहुत दिनों से बहुत सारे अभियान चलाए, बहुत सारी मांग करी कि खंड शिक्षा अधिकारी की जो परीक्षा है उसको फिलहाल बिल्कुल और बिल्कुल स्थगित कर दिया ही जाना चाहिए, लेकिन लोक सेवा आयोग के चेयरमैन नहीं माने और उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी विद्यार्थी की बातों को संज्ञान में नहीं लिया। थक हार करके विद्यार्थी हाईकोर्ट चले गए हैं। हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल कर दी गई है। अभी सुनवाई की जो तिथि है वो घोषित नहीं हुई है। हो सकता है कि अगले सप्ताह इस केस को सुना जाए और इसी केस के डर की वजह से ये चर्चा है और आनन फानन में इन्होंने एडमिट कार्ड जारी कर दिया। एडमिट कार्ड तो जारी हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, वही पुराना एडमिट कार्ड है, उसमें केवल डेट बदली गई है, परीक्षा सेंटर वही है और बहुत सारी कमियां भी हैं। आप अगर गौर करेंगे तो एडमिट कार्ड में बहुत सारी कमियां हैं और ये केवल विद्यार्थियों के मनोबल को तोड़ने की वजह से ही एडमिट कार्ड इतनी जल्दी दाखिल किए गए हैं। यहाँ पर लिखा है कि परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्र ने बताया कि परीक्षा दिन में 12 बजे से लेकर के 2 बजे तक प्रदेश के 18 जिलों आगरा, प्रयागराज, आजमगढ़, बरेली, गोरखपुर, अयोध्या, गाजियाबाद, जौनपुर, झांसी, कानपुर नगर, लखनऊ, बाराबंकी, मेरठ, मुरादाबाद, रायबरेली, सीतापुर, वाराणसी तथा मथुरा में विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र में अंकित परीक्षा केंद्र पर नियत तिथि एवं समय पर दो फोटो एवं आईडी प्रूफ के की जो मूल एवं छाया प्रति दोनों को लेकर के उपस्थित होना है। A C F R F O mains 2017 का परिणाम भी घोषित कर दिया गया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा। लिखा, लोक सेवा आयोग ने सहायक वन संरक्षक एवं क्षेत्रीय वन अधिकारी सामान्य एवं विशेष चयन मुख्य परीक्षा 2017 का जो परिणाम है वो बुधवार को घोषित कर दिया है। इसकी मुख्य परीक्षा 10 से 24 सितंबर 2018 तक प्रयागराज में आयोजित की गई थी और लखनऊ में। तो जिन विद्यार्थियों ने ये परीक्षा दी हो वो अपना जो परिणाम है वो इसे देख सकते हैं। नीचे एक सूचना भी लिखी हुई है कि प्राप्तांक और कट ऑफ अंक अंतिम परिणाम घोषित होने के बाद में ही जारी किया जाएगा। इस बारे में सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत दिए जाने वाले प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। इंटरव्यू की जो तिथि है वो बाद में घोषित की जाएगी। अगली सूचना है, बोर्ड परीक्षा के लिए अब आवेदन 21 सितंबर तक, प्रवेश शुल्क लेने और शुल्क जमा करने की जो तिथि है वो 31 तक है। लिखा है, कोरोना संक्रमण के चलते यूपी बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए आवेदन की धीमी गति को देखते हुए प्रदेश सरकार ने यूपी बोर्ड की सिफारिश पर बोर्ड परीक्षा के लिए आवेदन की तिथि 16 अगस्त से बढ़ाकर के 21 सितंबर कर दी है। हाई स्कूल इंटर की संस्थागत एवं व्यक्तिगत परीक्षा के आवेदन पत्र बोर्ड की वेबसाइट U P M S P dot E D U dot in पर बिना विलंब शुल्क के 21 सितंबर तक अपलोड किए जा सकते हैं। बोर्ड की ओर से 10वीं और 12वीं की परीक्षा में शामिल होने वाले छात्रों के लिए स्कूल में प्रवेश लेने और शुल्क जमा करने की तिथि 5 अगस्त से बढ़ाकर के 31 अगस्त तक कर दी गई है। अगली सूचना है, नई शिक्षा नीति में टीईटी के पैटर्न में भी बदलाव होगा और शिक्षक भर्ती में टीईटी होगा महत्वपूर्ण। जो नई शिक्षा नीति आई है वो चार चरणों में में बनी हुई है और जैसे प्री प्राइमरी, प्राइमरी और उच्च प्राथमिक और हायर सेकेंडरी। और हो सकता है कि अब चार तरीके का टीईटी का जो सिलेबस है वो बनाया जाए। प्री प्राइमरी के लिए अलग से टीईटी, प्राइमरी के लिए एक टीईटी और उच्च प्राथमिक वाला जो होता है वो टीईटी और जो टीजीटी इत्यादि की जो भर्तियां होती हैं उसके लिए भी टीईटी करना होगा। और जो आगामी शिक्षक भर्ती होगी उसमें टीईटी के नंबर को भी कंसीडर किया जा, जा सकता है। ये देखिए लिखा हुआ है कैसे बनेंगे टीचर, शिक्षक पात्रता पर क्या होगा नीति का असर। नई शिक्षा नीति में शिक्षकों की गुणवत्ता का स्तर और ऊपर उठाने के लिए कई प्रावधान किए गए हैं। नई स्कूली शिक्षा व्यवस्था में शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के स्वरूप में भी बदलाव होगा। अभी तक टीईटी परीक्षा दो हिस्सों में बटी हुई थी, पार्ट वन यानी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक। लेकिन अब स्कूली शिक्षा व्यवस्था का स्ट्रक्चर चार हिस्सों में बटेगा, फाउंडेशन, प्रिपरेटरी, मिडिल, उच्च प्राथमिक और सेकेंडरी। इसी के मुताबिक टीईटी का पैटर्न भी सेट किया जाएगा और विषय शिक्षकों की भर्ती के समय टीईटी या संबंधित सब्जेक्ट में एनटीए टेस्ट स्कोर भी चेक किया जा सकता है। सभी विषयों की परीक्षाएं एक कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट का आयोजन होगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा ये परीक्षाएं करवाई जाएंगी। नीचे लिखा है कि इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक जो उम्मीदवार टीईटी पास करेंगे उन्हें एक डेमोस्ट्रेशन या इंटरव्यू देकर के स्थानीय भाषा में अपना ज्ञान दिखाना होगा, चूंकि इसमें मातृभाषा और स्थानीय भाषा को भी महत्व नई शिक्षा नीति में दिया गया है। नीचे लिखा है कि नई शिक्षा नीति के मुताबिक अब इंटरव्यू शिक्षक भर्ती प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा होगा। इंटरव्यू में देखा जाएगा कि शिक्षक क्षेत्रीय भाषा में बच्चों को आसानी से सहजता के साथ में पढ़ाने के काबिल है या नहीं है। टीईटी पास करने के साथ प्राइवेट स्कूलों में भी यह शिक्षक भर्ती के लिए अनिवार्य होगा। अब टीईटी जो है वो प्राइवेट विद्यालय जो होते हैं उनके अध्यापकों के लिए भी अनिवार्य कर दिया जाएगा। अगली सूचना है EWS की। लिखा है आर्थिक रूप से पिछड़ों का मामला संविधान पीठ को दे दिया गया। इसके बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था, कल ही कल ही आप लोगों को बता भी दिया था कि समान वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को नौकरियों और दाखिले में दस फीसदी आरक्षण देने के मामले की सुनवाई अब पांच जजों की संवैधानिक पीठ करेगी। उच्चतम न्यायालय में तीन जजों की पीठ ने बुधवार को यह फैसला किया है। न्यायमूर्ति एस ए बोबडे की बेंच ने इकतीस जुलाई 2019 को इस मामले पर फैसला सुरक्षित रखा था। शीर्ष अदालत में दायर याचिका में केंद्र के इस फैसले को चुनौती दी गई है कि आखिरकार ये 10 प्रतिशत आरक्षण अलग से क्यों दिया गया है, जब इंदिरा साहनी वाला जो मामला है उसमें 50 प्रतिशत आरक्षण को ही कहा गया है। और तो अब तो अब ये जो पांच जजों की संवैधानिक पीठ होगी यह निर्णय लेगी कि ये जो EWS है वैध है या अवैध है एक सौ तीनवां संविधान संशोधन को। अब है आज का प्रश्न जो आपको बताना है उसका जवाब। जवाब के साथ में ये ज़रूर बताइएगा कि किस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं और अपनी एक ईमेल आईडी। प्रश्न आज का ये है कि 2021 में जो कुंभ होना है उसका आयोजन कहाँ होगा, अगला महाकुंभ किस शहर में होगा, इसका जवाब आपको बताना है।
और इसका जो जवाब है वो मैं शाम के वीडियो में आप लोग बता दूंगा, विनर का नाम भी बना बताऊंगा और उसको एक्टिवेशन की भी भेज दूंगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और बता दूं कि एक्टिवेशन की उन्हीं को मिलेगी जो सब्सक्राइबर होंगे, जिन्होंने इस वीडियो को लाइक लाइक किया होगा और जिनका उत्तर सही होगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।